Hello and welcome to Aditya classes, जहां पर इन दिनों हम बात कर रहे हैं test of adequacy of index numbers. तो अब इतने सारे index numbers हमने पढ़ लिए हैं, तो कुछ टेस्ट्स भी होने चाहिए कि हाँ भाई ये index number रिलायबल है या नहीं, एडिक्वेट है या नहीं, इस एप्लीकेशन के लिए ये सही है या नहीं। तो वो टेस्ट्स हम पढ़ रहे हैं। अब तक हमने देखा है time reversal test. Today will talk about factor reversal test. Factor reversal test क्या होता है कि अगर फैक्टर्स को रिवर्स कर दिया जाए, जैसे कि हमारे पास दो फैक्टर्स हम लेकर के चल रहे हैं, प्राइस एंड क्वांटिटी, तो हम हमेशा इंडेक्स कैसे बनाते हैं? प्राइस इंडेक्स बनाते हैं, और वेट का रोल किसके पास है? क्वांटिटी। तो we always get price index with quantity as weight. अब अगर फैक्टर्स रिवर्स कर दिए जाएं कि क्वांटिटी इंडेक्स बनाया जाए with price as weight, reverse हो गया है, price index with quantity as weight and quantity index with price as weight, तो ये क्या हो गया? factor reversal हो गया। तो अगर factor reversal कर दिया जाए तो you should get value index. क्या मतलब हुआ? अगर हम इसको यहां पे देखें तो index zero one, index zero one, price quantity. अगर मैं प्राइस इंडेक्स लेता हूं और अगर मैं क्वांटिटी इंडेक्स लेता हूं तो ये रिजल्टेंट मेरे को क्या देना चाहिए? Value index for zero one. तो यहां पे हम लिख देते हैं कि हमारा रूल क्या रहेगा, price index for zero one, quantity index for zero one, period तो जीरो वन ही रह रहा है लेकिन factor रिवर्स हो गए, ये प्राइस इंडेक्स है, ये क्वांटिटी इंडेक्स है, should give me value index for zero one. ये हमारे का चेक करना है कि ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो हम लेस्पायर की बात कर रहे हैं तो लेस्पायर से ही शुरू करते हैं। लेस्पायर के लिए अगर ये फॉर्मूला बनाए तो क्या हो जाएगा, Laspeyres price index for zero one multiplied by Laspeyres quantity index for zero one is equal to value index for zero one. Value क्या होती है? Product of price and quantity. इसको देखते हैं ये फॉर्मूला किस तरह से आएगा। laspeyres price index, तो ये हम यही लेके चल रहे हैं, sigma P Q upon sigma P Q, ये क्वांटिटी इंडेक्स आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, sigma P Q upon sigma P Q, और वैल्यू इंडेक्स जब बनाएंगे हम तो वो भी कितना होगा, sigma P Q upon sigma P Q. V zero one क्या है, वैल्यू जीरो वन, मतलब वैल्यू इंडेक्स बना रहे हैं हम। बेस कौन है, जीरो, गिवन पीरियड कौन सा है, फर्स्ट। वैल्यू का मतलब क्या होता है, P Q of first period, P Q of zero period. तो हम इसको लिख सकते हैं P one Q one upon P zero Q zero. तो ये वैल्यू का कंसेप्ट है।
तो यहाँ, यहाँ तो क्या लिख सकते हैं, चलो यहाँ से शुरू करते हैं। प्राइस इंडेक्स, अब प्राइस का इंडेक्स बनेगा और वेट आएगा क्वांटिटी का, तो इंडेक्स प्राइस का बनाना है तो बेस कौन है, जीरो वन। मैंने क्या कर दिया, प्राइस का इंडेक्स बना दिया, क्योंकि जो इंडेक्स का रूल है कि बेस वैल्यू डिनोमिनेटर में आनी चाहिए, गिवन वैल्यू न्यूमरेटर में आनी चाहिए। मैंने किस पे रूल लगाया, प्राइस पे लगाया। और अब वेट की बात करते हैं, प्राइस इंडेक्स बना रहे हैं तो वेट कौन बनेगा, क्वांटिटी। लेस्पायर है तो क्वांटिटी कौन सी आती है, बेस ईयर मेथड होता है तो जीरो जीरो आ जाएगी, फाइन। अब क्वांटिटी इंडेक्स बना करके देखते हैं। क्वांटिटी इंडेक्स बना रहे हैं तो इंडेक्स, अ, क्वांटिटी के ऊपर लगेगा इंडेक्स वाला रूल, क्वांटिटी के ऊपर लगेगा इंडेक्स वाला रूल। जीरो वन है ना, तो जीरो बेस आ गया और यहाँ पे वन आ गया। <clears throat> और वेट कौन लेगा, price will play role of weight. और लेस्पायर है तो कौन सी, बेस ईयर वाली प्राइस, बेस ईयर कौन सा है, जीरो। और वैल्यू की अगर बात करें तो हमने देखा यहाँ पे फर्स्ट पीरियड की वैल्यू क्या हो गई, पी वन क्यू वन, और ये हो गई पी जीरो क्यू जीरो। इसको एक बार फिर से ध्यान से देखें, प्राइस इंडेक्स है तो प्राइस पे इंडेक्स वाला रूल लगा जीरो वन, और प्राइस इंडेक्स है तो क्वांटिटी पे लगा वेट वाला रूल। वेट वाला रूल क्या होता है कि लेस्पायर में बेस को लिया जाए, बेस को ले लिया। Now this is quantity index, तो क्वांटिटी पे हमारा इंडेक्स वाला रूल लगेगा जीरो वन वाला, क्वांटिटी पे इंडेक्स वाला रूल लगा जीरो वन। और क्वांटिटी इंडेक्स है तो वेट कौन रोल प्ले कर रहा है, प्राइस, प्राइस पे लगेगा हमारा वेट वाला रूल। लेस्पायर में वेट कौन होता है, base period, P zero P zero. अब देखते हैं ये वैल्यूज रख के कि क्या ऐसा होता है या नहीं होता है। Ideally it should have been like this. Let me check ऐसा हो पा रहा है या नहीं। For now I am not sure. देखते हैं P one Q zero, P one Q zero कितना है ये, eight eighty three upon P zero Q zero is eight ninety nine multiplied by P zero Q one हो जाएगा triple one zero upon P zero Q zero हो जाएगा एट नाइन्टी नाइन। तो we have eight eighty three upon eight ninety nine, we have triple one zero upon eight ninety nine. कितना आ रहा है ये, let us say this is L H S, left hand side, ये आ जाएगा eight eighty three multiplied by one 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 zero होता है nine eighty one thirty, nine eighty one thirty, और डिनोमिनेटर हो जाएगा eight ninety nine, eight zero eight two zero one. अगर इसको सॉल्व करें हम तो ये कितना है, nine eight zero one three zero divided by eight O eight two O one, ये आ रहा है one point two one two seven three zero four nine six.
ये एल एच एस हो गया, आर एच एस ये रहा। आर एच एस कितना आ रहा है, P one Q one which is eleven hundred upon P zero Q zero which is eight ninety nine. ये कितना हो जाएगा, eleven hundred divided by eight ninety nine, one point two two three five eight. तो clearly we can see that L H S is not equal to R H S. ये है वन पॉइंट टू वन टू जबकि ये है वन पॉइंट टू टू। हाँ, अगर आपको ये लग रहा है कि ये बहुत नज़दीक है तो यस, बहुत नज़दीक तो होंगे ही। जब भी आप फैक्टर रिवर्सल, टाइम रिवर्सल पढ़ेंगे, टेस्ट करेंगे, तो वैल्यू तो वन के आसपास ही आएगी, तो इसलिए कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस तो आना नहीं है, striking difference. The issue is क्या वो वन आता है या नहीं, क्या इनका प्रोडक्ट एग्जैक्टली इनके बराबर आता है या नहीं आता है। Laspeyres price index, Laspeyres quantity index, क्या वो वैल्यू इंडेक्स बनाता है या नहीं। तो one point two one two seven, one point two two three five eight, these are substantially different. ये हुआ हमारा factor reversal test on Laspeyres index. तो हम यहाँ क्या कह सकते हैं कि Laspeyres index does not qualify factor reversal test as L H S is not equal to R H S. This is it for now. अगली बार जब आप मिलते हैं तो पैशेज को टेस्ट करते हैं फैक्टर रिवर्सल के लिए। Thanks for watching, bye bye, take care.